Friend, welcome to channel knowledge of pharmacy. Furosemide injection का आज हम रिव्यू करते हैं। तो स्ट्रेंथ की बात करते हैं टू एम एल और फोर एम एल, ये स्ट्रेंथ आपको मेडिकल स्टोर पर मिल जाएगी। और ये जो है इंजेक्शन जो है देने के बाद पाँच मिनट बाद इसका असर होने लगता है। और ब्रांड नेम की बात करें तो Lasix काफ़ी फेमस ब्रांड है। वहीं हम इसके जो है वर्क की बात करें, यह दवा कैसे कार्य करती है, तो ये लूप डाईयूरेटिक्स है, यानी फ्यूरोसेमाइड जो है ये लूप डाईयूरेटिक्स है, यानी यूरिन के फॉर्मेशन को बढ़ा देती है। तो इस तरीके से ये काम करती है, जैसे आप समझिए इनहिबिट करती है इलेक्ट्रोलाइट के रीअब्जॉर्प्शन फ्रॉम किडनी और इन्हांसिंग कर देती है the excretion of water in body. आप ये समझिए कि furosemide completely inhibit in the bonding of ion at in the trans जो है आयन यानी इलेक्ट्रोलाइट जो होते हैं transporter in thick ascending limb of Henle of Henle loops. This is a turn inhibit reabsorption of water in the nephron, result sodium transport from the lumen of loop Henle the baso, uh, basolateral interstitiums prevent hypertonicity lumen in the increase. आप ये समझिए कि ये यूरिन के फॉर्मेशन को बढ़ा देती है, यूरिन के फॉर्मेशन को बढ़ा देती है। इस तरीके से ये काम करती है कि डायूरेटिक है, यानी डायूरेटिक है, यूरिन के फॉर्मेशन को बढ़ा के अपना काम करती है। वहीं देखते हैं डॉक्टर इसको कहाँ पे प्रयोग में लेते हैं, तो एडिमा में अगर कहीं पे जो है अगर लग रहा है उनको कि फ्लूइड का रिटेंशन है, यानी जल भराव है, तो जो है उस पे इसको उसमें इसको प्रयोग में लेते हैं, क्योंकि अगर शरीर में कहीं पर अगर जो है जल भराव रहेगा तो जो है वो डॉक्टर को दिखता है तो उन्होंने वो प्रिस्क्राइब करते हैं। जैसे कि एक्यूट पल्मोनरी एडिमा, ये कौन सा कंडीशन होता है पल्मोनरी में, यानी वो फ्लूइड फिल हो जाता है तो डॉक्टर इसको प्रिस्क्राइब करते हैं। या जो है सेरेब्रल एडिमा, यानी मस्तिष्क में अगर फ्लूइड जो है फिल हो गया है तब भी डॉक्टर इसको प्रिस्क्राइब करते हैं। नेफ्रोटिक सिंड्रोम है तब भी प्रिस्क्राइब करते हैं। हाइपरटेंशन का कंडीशन है, अगर हाई बीपी है तो भी डॉक्टर प्रिस्क्राइब करते हैं, क्योंकि पेशाब के होने पर जब यूरिन का फॉर्मेशन बढ़ेगा तो जो है बीपी जो है वो फॉल होता है, यानी बीपी मेंटेन हो जाएगा। तो इस तरीके से तब भी डॉक्टर प्रिस्क्राइब करते हैं। एक्सेस, एक्सेस एब्डोमिनल फ्लूइड, पेट में अगर फ्लूइड का जो है एक्सेस मात्रा में हो गया है, ज़्यादा हो गया, तब भी डॉक्टर प्रिस्क्राइब कर देते हैं। heart failure के कंडीशन में भी डॉक्टर इसको लाइफ सेविंग मेडिसिन के रूप में प्रिस्क्राइब कर देते हैं।
तो ये तो कुछ इसके यूजेज हुए, यानी जो है किडनी की समस्या है या हार्ट फेलियर है तो डॉक्टर देते हैं, इसको कभी अपने मन से नहीं लेना चाहिए। ये डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन पर मिलने वाली दवा है, उनके पर्चे पर मिलने वाली दवा है। वहीं साइड इफेक्ट की बात कर लेते हैं तो हेडेक यानी सिर दर्द हो सकता है और लाइट एंड हेडेक यानी सिर का चकराना है जो है हेडनेस हो सकता है। टेनिटस यानी कान का बजने का एहसास हो सकता है, लो बीपी हो सकता है क्योंकि, और इलेक्ट्रोलाइट इम्बैलेंस हो सकते हैं, इलेक्ट्रोलाइट का इम्बैलेंस हो सकता है, और जो है चिल यानी चिल यानी ठंडी लग सकती है, और सनलाइट सेंसिटिविटी हो सकती है, मसल्स स्पाज्म हो सकती है और एलर्जी का रिएक्शन हो सकता है। ये कुछ इसके साइड इफेक्ट हैं। वहीं कंट्राइंडिकेशन की बात कर लेते हैं तो एनेबल एनेबल टू यूरिन हो सकता है, प्रोस्टेट इनलार्जमेंट हो सकता है, इलेक्ट्रोलाइट इम्बैलेंस तो हो ही सकता है, और डायबिटीज और जो है कंट्राइंडिकेशन की बात मैं कर रहा हूँ, और जो है lupus, gout, allergic to sulpha group से जो एलर्जिक एलर्जिक हों उनके लिए कंट्राइंडिकेटेड है, यानी एनेबल टू यूरिन हो जिनका, प्रोस्टे प्रोस्टेट इनलार्जमेंट जिनका हो, और इलेक्ट्रोलाइट इम्बैलेंस हो, और डायबिटीज डायबिटीज़ के रोगी हों, ल्यूपस हो, गाउट हो, एलर्जिक टू सल्फा ग्रुप दवा से जो है वो एलर्जिक हो, या उनका एमआरआई जल्दी से हुआ हो, या किसी प्रकार का इस, इस जो है स्कैन हुआ हो, और जो है एलर्जिक हो इससे, या प्रेगनेंसी हो, ब्रेस्ट फीडिंग कराते हो, पूरी हिस्ट्री जो है डॉक्टर से आपको बता देनी है, क्योंकि इस, ये जो है डॉक्टर के पर्चे पे मिलने वाली दवा है। अब डोज की बात कर लेते हैं तो I am आई बी यानी आई आई बी अगर जो दिया जाता है तो वेरी स्लोली इसको पुश किया जाता है, और टू एम एल इंजेक्शन जब एस ओ एस जब ज़रूरत पड़ती है, या ओ डी एडवाइस your physician जैसा कि आपके डॉक्टर कहते हैं वैसा कीजिए, और एज, वेट और डिजीज़ के अकॉर्डिंग वो देते हैं, क्योंकि उनके पर्चे पे मिलने वाली दवा है, बिना उन, उन बिना डॉक्टर की सलाह के ना लें। ओके थैंक्स. आप चाहें तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।